नमस्कार, आज मैंने कविता सुझी यूट्यूब पर मुझे बहुत पसंदा है। यह कविता का नाम है हाँ मैं और इसे लिखा है तोईश भाटिया नहीं। मुझे लगा मैं यह कविता आप सबको पढ़कर सुना। याद रखिएगा यह अलफाज मेरे नहीं है पर यह जो जजबात है यह मेरे है। कविता थोड़ी आखरोश भरी है। इसलिए ध्यान से सुनिएगा और गौर फरमाईए। हाँ मैं और अउरत हूँ। बेहया बच्चलन बेशर्म हूँ। मुझे तो बैठने का तरीका तक नहीं आता। टांगे फार कर बैठना तुम्हें कितना है भादा। मेरी बेबाग हसी पर तुम आपत्ती जताते हो। और खुद अपनी मा के आगे मा की गाली दे जाते हो। उफनते हुए लावासी गर्म हूँ मैं। हाँ मैं औरत हूँ। बेहया बच्चलन बेशर्म हूँ मैं। खाने में नमक कम तो पूरे हफ़ते ताने। जरा जाओ तो बाजार से तुम भी सबजी लाने। मर्द हो तो मुझ पर रोज हाथ उठाओगे। मर्द हो तो मुझ पर रोज हाथ उठाओगे। मेरे बिना ये शृष्टी पैदा कर चला पाओगे। तुम्हारे उत्पलता के लिए खोती मासिक धर्म हूँ मैं। हाँ मैं औरत हूँ, बेहया बच्चलन बेशर्म हूँ मैं। हर एक चीज पर अपना हक चताना आता है। एक रिष्टा तो बताओ चो तुम्हें ढंग से निभाना आता है। रेप करके फेक देना तुम्हारे लिए आम बात है। पूरे परिवार को बांध कर रखने वाला मुझ में बसा जजबात है। तुमसे अधिक कठोर और अंदर से नर्म हूँ मैं। हाँ मैं औरत हूँ, बेहया बच्चलन बेशर्म हूँ मैं। तुम्हारी नजरों से होता रोज दुशकर्म हूँ मैं। हाँ मैं औरत हूँ, बेहया बच्चलन बेशर्म हूँ मैं। ये जमाना बदल जाए पर मा की ममता नहीं बदलेगी। तु लाक बंदिशे लगाले पर अब ये औरते नहीं फिसलेंगी। अब तु देख ये जमाना ऐसा आएगा, पराबरी नहीं दी, तु ये सोच सोच कर पचता आएगा। समानता का नया मजहब नया धर्म हूँ मैं। हाँ मैं औरत हूँ, बेहया बच्चलन बेशर्म हूँ मैं। हाँ मैं औरत हूँ बेहया बच्चलन बेशर्म हूँ मैं